नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का Daily Roundup शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। हरियाणा के टोहाना में किसानों का धरना प्रदर्शन जारी। साल 2021 के अब तक के सफर में तकरीबन 2.5 करोड़ लोगों को गंवानी पड़ी अपनी नौकरी। चौतरफा आलोचना के बाद दिल्ली के अस्पताल ने नर्सों को मलयालम बोलने से रोकने वाला आदेश लिया वापस। Lakshadweep के परेशान करने वाले घटनाक्रम पर भूतपूर्व सिविल सेवकों की प्रधानमंत्री के नाम पर चिट्ठी। और आखिर में 18 साल से ऊपर के सभी लोगों को 21 जून से मुफ्त लगेगी वैक्सीन। हरियाणा के फतेहाबाद का टोहाना किसानों के आंदोलन का एक नया केंद्र बना हुआ है। किसान नेताओं और किसान समर्थकों के दो दिन के जुझारू संघर्ष की वजह से किसान नेता रवि आजाद और सिसर को जेल से रिहा कर दिया गया। किसान नेताओं का कहना है कि इतवार के दिन मजिस्ट्रेट ने सुनवाई की और किसान नेताओं को जेल से रिहा किया गया। इसे ही आंदोलन की जीत कहते हैं। लेकिन अभी भी किसान नेता मक्खन सिंह जेल में हैं। गिरफ्तार किए गए किसान नेताओं से जुड़ी हुई प्रशासनिक अड़चनें अभी भी पूरी तरह से खारिज नहीं की गई हैं। इसलिए संयुक्त किसान मोर्चा ने फैसला लिया है। आज टोहाना में सदर थाने के बाहर 11 बजे पूर्व निर्धारित कार्यक्रम हुआ। बाकी हरियाणा में थानों के बाहर धरने घेराव का कार्यक्रम रद्द कर दिया गया। इसी आधार पर सदर थाने के बाहर सुबह से धरना जारी है। जनवरी और मई 2021 के बीच 2.5 करोड़ से अधिक मौजूदा नौकरियां खत्म हो गई हैं। इनमें रोजगार का सबसे बड़ा नुकसान करीब 2.2 करोड़ नौकरियां अप्रैल और मई में चली गई। यह उस अवधि में हुआ जब भारत कोविड 19 की क्रूर और घातक दूसरी लहर से घिरा हुआ था। Centre for monitoring Indian economy द्वारा जारी किए गए आवधिक सर्वेक्षणों के नवीनतम परिणामों से ये चौंकाने वाले आंकड़े सामने आए हैं। पिछले साल की तरह इस साल भी खेती ने बहुत से बेरोजगारों को सहारा दिया है। पूरे देश से ऐसी रिपोर्ट आई है जहां 50% कार्यबल को काम पर रखने की अनुमति दी गई थी। वहां मालिकों ने बाकी मजदूरों की नौकरी ही खत्म कर दी। शहर बेरोजगारी दर तकरीबन 15% के आसपास है और ग्रामीण बेरोजगारी दर तकरीबन 11% के आसपास है। ग्रामीण बेरोजगारी दर के आंकड़े इसलिए कम हैं क्योंकि ग्रामीण मजदूरों को खेती का सहारा मिल जा रहा है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि ग्रामीण मजदूरों को फायदा हो रहा है। शहरों से पलायन करने के बाद मजदूर गांव की तरफ गए हैं। गांव में मजदूरों की संख्या बढ़ी है, लेकिन काम पहले जितना ही है। मतलब यह कि बड़ी संख्या में मजदूरों के होने की वजह से प्रति मजदूर आमदनी पहले की अपेक्षा कम रहने की संभावना है। इस भयंकर स्थिति में सरकार को तत्काल राहत उपायों को लागू करना चाहिए था, लेकिन राहत के नाम पर सरकार की तरफ से किसी भी तरह की गंभीर कोशिश नहीं की जा रही।
दिल्ली के गोविंद बल्लभ पंत सरकारी अस्पताल में नर्सों को मलयालम बोलने से रोकने वाला आदेश जारी किया गया था। नर्सों को आदेश दिया गया था कि वह अस्पताल परिसर में हिंदी और अंग्रेजी में बात करें, अन्यथा उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। इस आदेश का केरल में सत्तासीन वामपंथी दल भारत की कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी की दिल्ली राज्य कमेटी और केरल के मुख्यमंत्री ने कड़ा विरोध जताया। इसे देश की विविधता पर हमला करार दिया। जब इस आदेश पर चौतरफा आलोचना शुरू हुई तो रविवार को अस्पताल ने इस आदेश को वापस ले लिया और कहा कि इस मामले में कड़ी कार्रवाई की जाएगी। माकपा दिल्ली इकाई के सचिव के एम तिवारी ने बयान जारी कर कहा कि यह आदेश न सिर्फ असंवैधानिक है बल्कि भाषाई वर्चस्ववाद से प्रेरित है। दिल्ली के किसी भी अस्पताल में नर्सिंग स्टाफ मरीजों के साथ हिंदी और अंग्रेजी में ही संवाद करते हैं, लेकिन यह आदेश आपसी बातचीत में भी मलयालम के इस्तेमाल को रोकने से जुड़ा आदेश है। मानसिक रूप से दिवालिया या भाषाई पूर्वाग्रह से युक्त आदेश है। हालांकि यह अच्छी बात रही कि चौतरफा आलोचना सुनने के बाद अस्पताल प्रशासन ने इस आदेश को वापस ले लिया। भूतपूर्व सिविल सेवकों के ग्रुप ने लक्षद्वीप के मुद्दे पर भारत के प्रधानमंत्री सहित भारत सरकार के बड़े पदों के नाम एक चिट्ठी लिखी है। चिट्ठी में कहा है कि उनका संबंध किसी भी राजनीतिक दल से नहीं है। उनकी प्रतिबद्धता भारतीय संविधान में है। लक्षद्वीप में विकास के नाम पर जो हो रहा है वह परेशान करने वाला है। उनका कहना है कि अगर भारत सरकार लक्षद्वीप में विकास चाहती है तो वह लक्षद्वीप के नागरिकों के साथ मिलकर उपयुक्त डेवलपमेंट मॉडल तैयार करे, जिसमें सुरक्षा, बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्था, शिक्षा और अच्छी शासन प्रणाली समेत अन्य चीजें शामिल हों। जो कदम उठाए गए हैं उनसे विकास की नहीं बल्कि मन मुताबिक नीति निर्माण की बू आती है और यह उस परंपरागत प्रक्रिया का उल्लंघन करते हैं जो लक्षद्वीप के समाज और यहाँ के पर्यावरण का सम्मान करती है। लक्षद्वीप के लोगों से सलाह लिए बिना प्रशासक द्वारा उठाए गए इन कदमों और बहुत दूर तक असर डालने वाले प्रस्तावों से लक्षद्वीप के समाज, अर्थव्यवस्था और भौगोलिक परिदृश्य के बुनियादी धागे पर प्रहार होता है। ऐसा लगता है जैसे यह द्वीप सिर्फ पर्यटकों और बाहरी दुनिया के निवेशकों के लिए ही रियल एस्टेट का एक टुकड़ा हो। अपनी चिट्ठी के जरिए पूर्व सिविल सर्वेंटों ने प्रशासक प्रफुल्ल पटेल के फैसलों का वापस लेने की अपील की है। आपको बता दें कि केरल के कोच्चि से दूर अरब सागर से घिरे और महज 32 वर्ग किलोमीटर दायरे से कम कायम 36 द्वीपों के समूह लक्षद्वीप में लोगों के खान पीन की आदत, गुजर बसर की रीत, सारा कुछ कानून के जरिए बदलने की कवायद चल रही है। स्थानीय लोग इसका विरोध कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 महीने के कोरोना काल में नौवां राष्ट्र संबोधन दिया। इस संबोधन में नरेंद्र मोदी ने सुप्रीम कोर्ट की फटकार और जनता के कड़े विरोध के बाद वैक्सीनेशन नीति से जुड़े कुछ तर्कहीन और मनमाने नीतियों को सुधारने से जुड़ा ऐलान किया।
उन्होंने कहा कि सभी राज्यों को मुफ्त वैक्सीन दी जाएगी, उन्हें इसके लिए कुछ खर्च नहीं करना होगा। 18 साल से ऊपर के लोगों को केंद्र की ओर से मुफ्त वैक्सीन लगेगी। राज्यों के पास वैक्सीनेशन से जुड़ा जो 25% काम था, उसकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी। ये व्यवस्था दो हफ्तों में लागू की जाएगी। केंद्र और राज्य सरकार मिलकर नई गाइडलाइन के अनुसार जरूरी तैयारी कर लेगी। संयोग है कि 21 जून को ही अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस भी है। 21 जून सोमवार से देश के हर राज्य में 18 साल से ऊपर के लोगों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुफ्त वैक्सीन उपलब्ध कराएगी। वैक्सीन निर्माताओं से कुल उत्पादन का 75% हिस्सा खुद खरीदकर राज्य सरकार को मुफ्त में देगी। आज के Daily Roundup में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।